Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Dipesh Bhandari. तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे nifty का एनालिसिस, bank nifty का एनालिसिस, आज मुझे कितना Profit हुआ, उसके पीछे का रिस्क रिवॉर्ड और लॉजिक क्या था। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज nifty की ओपनिंग होती है 17,383 के आसपास और इसकी क्लोजिंग अभी होने वाली है और 17,300 के आसपास इसकी क्लोजिंग होगी। तो पहले हम चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर हमें क्या पता चल रहा है कि nifty आज बिल्कुल एट पर खुला, 9 पॉइंट नीचे खुला। 9 पॉइंट नीचे खुलने के बाद थोड़ा सा ऊपर गया बट सस्टेन नहीं कर पाया क्योंकि वीकनेस इसकी कब से चल रही है। और उसके बाद क्या हुआ, एकदम से इसमें सेलिंग आना शुरू हो गया। लास्ट का जो लास्ट का जो ट्रेडिंग our था उसमें क्लियर कट हमें यहाँ पर एक ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला और उसके बाद मार्केट एक तरफा नीचे चली गई थी। तो हमें 17,300 यानी कि मैं जो सपोर्ट बोल रहा था 17,300, अगर इसके आसपास से नीचे बंद होती है वो भी एक वीकनेस के ही निशान होंगे, जिसके कारण मुझे लगता है मार्केट में थोड़ा सा और सेलिंग प्रेशर एक से दो दिन और हमें देखने के लिए मिल सकता है। तो अब बात करते हैं कल के लिए क्या हम कर सकते हैं। तो पहले मैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आपको लेके चलता हूँ और रेजिस्टेंस मार्क करते हैं कौन से लेवल पर इसकी निकल करके आ रही है। तो ऊपर जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और ऑलमोस्ट जो हमें रेजिस्टेंस निकल करके आएगी वो आएगी कल के लिए 17,345, यानी कि 17,345 के आसपास हमें रेजिस्टेंस मिलेगी। और वहाँ से अगर कोई सेलिंग प्रेशर बनता है तब हम देखेंगे जो अपनी सपोर्ट है 17,300 के आसपास की, अगर ये ब्रेक होती है तब हम यहाँ से प-, 20 से 25 का स्टॉप लॉस रखेंगे और एटलीस्ट 100 से 150 पॉइंट तक के हम टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। nifty माइट भी कल 17,200 लगा सकता है अगर कोई सपोर्ट एकदम से यहाँ पर कहीं ब्रेक होती है। और अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो गया, सपोज करो कि 17,200 के आसपास हो गया, तब मैं वहाँ देखूंगा कि कुछ रेंज बन के अगर कुछ ऊपर साइड पे जा रही है तब हो सकता है कि एक बार जो गैप इसका पेंडिंग होगा वो कंप्लीट कर ले। बट अगर गैप नहीं पेंडिंग कंप्लीट करती है और सेलिंग आनी शुरू हो जाती है तब एक तरफा सेल ऑफ यहाँ पर आना शुरू हो सकता है। अब मैं तेज़ी तभी का थोड़ा बहुत सोच सकता हूँ जब इसके ऊपर थोड़ा मतलब इसके, इसके ऊपर 5 मिनट की क्लोजिंग आए तो पहला टारगेट मेरा रहेगा 17,400 का, दूसरा टारगेट रहेगा 17,738 का और तीसरा 480 का मैं टारगेट एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। बट ज़्यादा मेरा व्यू नेगेटिव वाली साइड पर ही अब रहने वाला है क्योंकि डेली बेसिस पर अब थोड़े से चार्ट nifty के और भी वीक हमें दिख रहे हैं। अब बात करते हैं bank nifty की। तो bank nifty nifty से थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी दिख रही है क्योंकि ज़्यादा सेलिंग इसमें नहीं आ रही है as compare to Nifty. Nifty bank Nifty 0.08% के आसपास आज बंद होगी, जहाँ की अपनी जो nifty है वो 309 के आसपास, अम, यानी कि 0.48% के आसपास नीचे बंद होगी। तो जो अपनी nifty है वो ज़्यादा वीकर है as compare to bank Nifty. तो bank nifty आज किधर खुली? ऑलमोस्ट एट पर, 4 पॉइंट नीचे खुली और पूरा दिन आज वॉलेटिलिटी करती रही। जैसे nifty एक नीचे जाती रही थी, ये नीचे नहीं गई, एक रेंज में वो ट्रेड करती रही। जैसे ही इसकी सपोर्ट टूटी और इसमें एकदम से सेलिंग प्रेशर आना शुरू हो गया था। हमने कहा था 41 167 की सपोर्ट है, यहाँ पर ब्रेकडाउन आया 166 का, उसके बाद सीधा सीधा 74 पॉइंट्स आपको मिल गए थे। उसके बाद अगेन थोड़े 12-15 पॉइंट यानी कि 100 पॉइंट के आसपास आपको आराम से मिल गए थे।
मैं एक ही चीज़ बार बार बोल रहा हूँ, अपने Profit साथ साथ बुक कर रहे ना, क्योंकि एकदम से स्पाइक ऊपर के भी आ जाएंगे, जिससे कि आपके Profit एकदम से निकलने शुरू और एकदम से वापस जा सकते हैं, या फिर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी यूज़ कर सकते हो। तो bank nifty की अभी जो मेरे को दिख रही है रेंज, कल के लिए हमें क्या करना है, रेजिस्टेंस मार्क करनी है, वो है फोर्टी थाउजेंड थ्री एट्टी के आसपास। ये रेंज के बीच में कोई भी ट्रेड नहीं करेगा। अगर यहाँ से कहीं ब्रेकआउट आता है तब मैं ऊपर के टारगेट का सोच सकता हूँ। थ्री एटी का अगर लेवल निकलता है तो फाइव सेवेंटी सिक्स का मैं टारगेट एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। और उसके बाद फिर अगर और भी टारगेट निकल के आते हैं फिर मैं थोड़ा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करके सत्रह हज़ार सात सौ से लेकर सात सौ पचास तक के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। बट अगर यहाँ पर लेवल सस्टेन bank nifty का भी नहीं होता है और कोई पहले मतलब पंद्रह बीस मिनट में ब्रेकडाउन आ जाता है, तब मतलब चालीस से पचास का पॉइंट का मैं स्टॉप लॉस रखूँगा। पहला टारगेट मेरा रहेगा फोर्टी थाउजेंड चालीस हज़ार सत्तर के आसपास और दूसरा टारगेट मेरा रह सकता है thirty nine thousand nine hundred के आसपास का। तो ये था गाइस nifty और bank nifty का एनालिसिस। अब बात करते हैं मेरे को कितना Profit हुआ। तो एंजल वन पे चलते हैं, एक बार आप सबके लिए मैं रिफ्रेश करता हूँ ये, तो रिफ्रेश जस्ट अभी होगा, हाँ रिफ्रेश हो गया। अब हम चलेंगे अपने ऑर्डर्स पे। ऑर्डर्स पे जाने के बाद हम चलते हैं पोजीशंस पे। तो आज का जो Profit अभी फ्लक्चुएट आपको दिख रहा है चौदह हज़ार रुपये के आसपास, चौदह सात सौ के आसपास अपना Profit चल रहा है। जो मैंने गाय गाइस आज का बुक कर लिया वो फिन nifty का मैंने बुक किया है, यानी कि मैंने चौदह हज़ार नौ सौ साठ रुपये तो इधर बुक किया है और बयालीस सौ रुपये के आसपास यहाँ पे लॉस हो गया, यानी कि दस हज़ार आठ सौ या फिर ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास मेरे को यहाँ पर Profit हो गया है फिन nifty में। कल के लिए मैंने क्या किया, मैंने nifty का एक सत्रह हज़ार दो सौ पचास का पीई बाई किया थर्टी सिक्स के आसपास, जो भी फोर्टी रुपीज़ ट्रेड कर रहा है, ट्वेंटी लॉट्स मैंने बाई की है और सत्रह दो सौ सत्रह हज़ार पचास की मैंने बीस लॉट सेल की है सिक्स रुपीज़ के आसपास, जो भी सिक्स पॉइंट नाइन या सेवन रुपीज़ चल रहा है। ये मेरी एज ए इंश्योरेंस है, अगर यहीं पर कहीं खुलती है तो जो थीटा डिके होगा वो थोड़ा सा मेरे को इसमें दिखने को मिल जाएगा, तीन चार रुपये मैं कमा सकता हूँ इधर आराम से। और अगर एकदम से सेलिंग प्रेशर बन गया तब इसमें बहुत अच्छा मेरा Profit होने के चांसेस हो सकते हैं। अब इसमें जो मेरा मैक्सिमम रिस्क अगर आप कैलकुलेट करोगे तो मैक्सिमम रिस्क इसका मेरा निकल करके आएगा थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास और मैक्सिमम Profit जो आएगा वो एक लाख या एक लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास इसके आसपास निकल करके आ सकता है। तो गाइस ऐसा ही मैं आपको हर बार कहता हूँ, आप हर दिन मेरी वीडियो अगर आप देख रहे हो तो आपको पता चलेगा मैक्सिमम हर दिन ही Profit कर रहे हैं, जिसका रीज़न क्या, हम अपना रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हैं कि अगर कभी लॉस होता भी है तो कम से कम लॉस हो और Profit ज़्यादा से ज़्यादा हो। यही हम आपको कहेंगे, अगर आप भी प्रॉफिटेबल Trader बनना चाहते हो तो अपना रिस्क कम से कम और Profit ज़्यादा से ज़्यादा रखना शुरू कर दो, उसके बाद आप डेफिनेटली एक सक्सेसफुल Trader बन जाओगे। गाइस अगर आपको वीडियो मेरी अच्छी लगी do like share comment and subscribe my channel. Thank you and have a nice day.